कौन से वो पांच मंत्रा हैं जिससे मैंने अपने कस्टमर्स को मिडिल क्लास से अपर क्लास का जर्नी पूरी करवाई और बहुत सारे लोगों ने ये चीज़ें की और उनको गारंटीड रिजल्ट्स मिले। आपके लिए इस वीडियो में डिटेल में कवर करूंगा। कुछ कन्फ्यूजन्स भी आएंगे वीडियो देखने के बाद, सो कमेंट में आप पूछ सकते हैं मेरे से, इसके जवाब ज़रूर दूंगा। और अंत तक वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि नॉर्मली इस तरीके की वीडियोस आपको नहीं दिखती हैं। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Hi, I am Viplav Majumdar, I am founder of Plan Your World Training Academy Private Limited. सत्रह सालों के एक्सपीरियंस के साथ मैंने ये ट्रेनिंग प्लेटफॉर्म को स्टार्ट किया क्योंकि मुझे पता है कि बेस्ट एडवाइज़र्स, जो रियल में अच्छे एडवाइज़र्स हैं, वो आपको इस जीवन में शायद नहीं मिलेंगे अगर आप एक लाख से तीन लाख रुपए साल का उनको नहीं देने वाले हैं तो। और जो हिडन कमीशन वाले हैं वही आपके इर्द गिर्द होंगे, so they are not advisors. इस बात को एकदम दिमाग में क्लियर कर लीजिएगा। सो आप ही अपने बेस्ट एडवाइज़र हो सकते हैं if you are from middle class. कौन कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको हमको ध्यान रखना पड़ेगा, सो काफ़ी डिटेल में डिस्कशन होगा, अंत तक वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो लंबी रहने वाली है, चाहे तो सेव कर लीजिएगा ताकि आप बाद में भी इसको देख सकें जब आपके पास कंफर्टेबल टाइम हो। सबसे पहला पॉइंट उठता है कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, पर्पस क्या है। पर्पस बहुत सिंपल है हमारा, to create wealth in middle class. Middle class में हम अपनी वेल्थ बना सकें। मिडिल क्लास में जब हम होते हैं ना तो बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस देख के एकदम से एक्साइटमेंट आता है। पाँच सौ रुपये से करोड़पति, मैंने भी एक वीडियो बनाई हुई है, मजबूरी में बनाना पड़ता है क्योंकि हम सबको सपना देखना होता है कि पाँच सौ रुपये से करोड़पति हो जाए, भले सत्तर की अस्सी की उम्र में हो, दांत हो चाहे ना हो, लेकिन ये प्रोसेस जो है ना, ये आपको कम से कम समय में करोड़पति बना सकता है। ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए जो वाकई सीरियस हैं, क्योंकि देखिए जब हम करोड़पति बनने की बात करते हैं तो हमें लगता है कि हम कहीं पे पैसा डालेंगे और करोड़ों रुपए बनते चले जाएंगे। भैया जीवन में खर्चे भी तो हैं। अगर मेरे पिताजी ने मुझे ना पढ़ाया होता तो वो अरबपति होते। सो आपको भी अपने बच्चे को पढ़ाना पड़ेगा। सो इस बात को ध्यान में रखना पड़ेगा हमको। So why do we need financial planning? हमें financial planning की रिक्वायरमेंट क्यों है? ताकि हम जीवन में सारे काम भी कर सकें और वेल्दी भी हो सकें। सो पहले देख लेते हैं कि मिडिल क्लास होता क्या है। आइए, जब हमको यह जानना है कि मिडिल क्लास क्या होता है तो हमें थोड़ा सा जानने की जरूरत है। सो करोड़पति क्या होते हैं और अपर क्लास क्या होता है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। नया नया CFP था मैं, हमने एक कस्टमर से प्लानिंग की बात हुई, हमने उनका डेटा लिया, उसके बाद में हम गए, उनकी रिक्वायरमेंट्स ली, हमने डिस्कस करना शुरू किया। हमने कहा कि सर आपको अपने बच्चे के लिए लगभग साढ़े चार करोड़ रुपया चाहिए। बोलते बारह करोड़ अकाउंट में है।
शॉक्ड, क्योंकि ये तो पढ़ाया ही नहीं गया। हमें तो यही पता है लोगों के जीवन में पैसे कम होते हैं। लेकिन फिर हम लोगों ने सीखा, मैंने फिर मैंने सो मैंने बुक्स से ज़्यादा अपने कस्टमर्स से सीखा। मैंने जब एच एन आईज को सर्व किया तब सीखा। आज की डेट में एज ए मैनेजमेंट कंसल्टेंट हम जब काम करते हैं तो हमें पता होता है कि क्या डूज एंड डोंट्स हैं। आज सत्रह सालों में ये बात पता है कि आप ट्रांसफॉर्मेशन करते कैसे हो। ट्रांसफॉर्मेशन बेस्ट स्कीम से नहीं हो सकती। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि एच एन आई क्या हुआ, एक हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल क्या होता है? आपके पास में जीवन में बहुत सारे गोल्स हैं। आपकी एज से मैं शुरू करता हूं। सो आपकी उम्र में तीस साल ले लूं, चालीस साल ले लूं, पचास साल ले लूं, आपके जीवन में कुछ गोल्स होंगे। सो चाहे आपको घर बनाना है, आपको वेकेशन पे जाना है, दुनिया घूमना है, आपको आपको बच्चों को सेटल करना है तो उनकी पढ़ाई करानी पड़ेगी, हायर एजुकेशन होगी बच्चों की, बच्चों की प्रोफेशनल स्टडीज होंगी, देन इनको सेटल कराना होगा, देन इनकी मैरिज, देन आपका रिटायरमेंट। ये सारी चीजें आपके पास में हैं। आप क्या कहते हो, कैसे आप तय करते हो कि कोई आदमी अमीर है? एक सवाल आता है मन में कि अगर अमीर है तो क्या इसके लिए सोचना पड़ता है? बिल्कुल भी नहीं, हमको सोचना पड़ता है। हमारे यहाँ पे जो बच्चे हैं वो जब पैदा होते हैं तो वो शहंशाह टाइप दिखते हैं हमारी नज़रों में, पिताजी की नज़रों में। जैसे जैसे बड़ा होता है और जेब छोटी होती है हमारी, तो स्कूल छोटा होता चला जाता है। तो पहले तो लगता है दुनिया बहुत बड़ी है, हमारा बेटा बहुत अच्छा कुछ करेगा। जैसे जैसे पैसा डिसाइड होता है सेविंग के हिसाब से स्कूल तय हो जाता है। और लास्टली तो यही हो जाता है, बेटा ये कंपटीशन का फॉर्म है, इसी से पढ़ाई करो। ठीक। अब मुद्दा क्या आता है, जब हम मिडिल क्लास की बात करते हैं तो देखिए, अगर ये अमाउंट है टू करोड़ रुपीस, ठीक, अगर मेरे पास दो करोड़ रुपए पूरे जीवन में होंगे तो मैं ये सारे काम कर लूंगा, या किसी के लिए चार करोड़, किसी के लिए दस करोड़। अब मेरे पास अगर एडिशनल दो करोड़ है तो मैं हूं एच एन आई, तो मेरे जीवन में पैसा है, वरना एक एक पैसा गिनती का है आपके पास। आपको भाभी जी ने अगर हजार रुपए का नोट दिया और कह दिया आठ सौ रुपए की सब्जी लानी है, दो सौ रुपए एडिशनल है ना। आप कैसे तय करते हो अगर दो ही करोड़ रुपए है तो कितना म्यूचुअल फंड लेना है? आप कैसे पूछ सकते हैं कि मेरे लाइफ में एसआईपी हो, मेरे लाइफ में इंश्योरेंस कितना हो, सो कौन सा बेस्ट प्लान ले लूं? नहीं हो सकता। कैसे पूछ सकता हूं कि मैं एनपीएस में ले लूं इक्विटी या क्या? आपके जीवन में जितनी जिम्मेदारियां बची हैं उसके हिसाब से होगा ना। डिटेल में देखते हैं कि मिडिल क्लास में जब हम चीजों को करते हैं तो हम ट्रांसफॉर्मेशन कैसे लेंगे, हम मिडिल क्लास में financial planning की नजरिए से हम आगे कैसे जाने वाले हैं।
सो, सबसे पहला पॉइंट आता है कैजुअल वर्सेस प्रोफेशनल इन्वेस्टमेंट। भाई सबसे आप सबने, मैंने भी जब पहली जॉब की ना तो दिमाग में आता ही नहीं है कि इन्वेस्टमेंट करना, भाई बचत करना है ये तो बचपन से सिखाया गया। सो पॉकेट मनी बचती है तो भी उस पर से बचा लेते हैं कुछ पैसा। सो आप पैसा बचाते हो और पहला इन्वेस्टमेंट जब किया बिना सोचे समझे कर दिया। दूसरा इन्वेस्टमेंट किया, कोई आया बता के चला गया। दिमाग में ये बात आती ही नहीं है। कौन सी बात? ये बात नहीं आती कि फ्रेंड्स जो मंथली सेविंग है, इस सेविंग से ही तो दुनिया जीतनी है। हमने बात की ये हमारी जिम्मेदारियां हैं, ये जिम्मेदारी क्या उस महीने की सेविंग से होने वाली है? बिल्कुल भी नहीं। ये तब होगी जब हर महीने मैं सेव करूंगा और भविष्य में मुझे उस पैसे से जब मैच्योरिटी बैंक अकाउंट में आएगी तब जाकर के मैं इस पैसे को दे पाऊंगा। इसका मतलब क्या है कि it is not a casual investment. Casual investment क्या होता है? हमने उठाया, दान कर दिया। जब आप किसी एच एन आई के यहाँ पे जाते हैं, जब एडवाइजर के तौर पे कोई जाता है, कोई कुछ बेचने जाता है बैंक वाला, तो ये क्या बोलते हैं, चलो अच्छा एक 20 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर दो, कर दिया। हमारे पास वो लिबर्टी नहीं है। We are from middle class, so for middle class people highly professional investment है, क्योंकि एक एक पैसा गिनती का है पहले। तो सबसे पहले हमारी मिडिल क्लास में अगर आपने पहले नंबर पे ये पहचान, सबसे पहले मिडिल क्लास में आप ये पहचाने कि आपके जितने गोल्स हैं क्या वो पूरे होंगे। अगर वो पूरे होने के बाद आपके पास एक्स्ट्रा सेविंग्स हैं then you can be wealthy. अगर आपके पास कम है तो फिर आपको स्ट्रैटेजी बनानी पड़ती है। तो मैं आपको कुछ मेन मेन जो पॉइंट्स हैं वो डिस्कस करता हूं। So first point is it is casual investment versus, so first point is it is professional investment. Professional investment का मतलब क्या है? We shall be investing as per result. मुझे जो रिजल्ट चाहिए मैं उसके हिसाब से इन्वेस्टमेंट करूंगा, ना कि इन्वेस्ट करके 20-30 साल बाद वेट करेंगे। सो गोल ओरिएंटेड इन्वेस्टमेंट होगा नंबर वन। सो आपके जो गोल्स हैं उन गोल्स से ही डिराइव होगा कि आपके इन्वेस्टमेंट कैसे होंगे। सो, जितने भी गोल्स आपकी लाइफ में हैं उन गोल्स के जरिए ही आप तय कर सकते हैं कि आपका इन्वेस्टमेंट कैसे हो। हम लोग एक एक करके देखते हैं। तो नंबर वन थिंग इज, क्या कभी ऐसा होता है कि आपने पैसे बनाए, करोड़पति होगा और कोई खर्चा नहीं है? सो, सबसे पहले जीवन को देख लेते हैं, जीवन कैसा है अपना। सो, जीवन हमारा ये है, यहाँ पे ये लाइन जो है ये आपकी एज की लाइन है, ये एक्सपेंसेस की लाइन है। करियर शुरू किया आप 30 पे हो, 40 पे हो, 50 पे, 60 पे, किसी भी एज पे आप हो। अब पॉइंट ये है, ये red line is about your expenses. आपके जितने भी एक्सपेंसेस हैं, शादी हुई, करियर में आगे बढ़े आप, शादी हुई, बच्चे हुए, परिवार आगे बढ़ा, आपने घर खरीदा, कार खरीदी, वेकेशंस पे गए, देन आप अगर देखें तो सबसे बड़ा रिस्क है जॉब का, सबसे बड़ा रिस्क है आज 45 के बाद एआई। सो अगर जॉब सेफ है तब भी अगर देखूं तो 60 के बाद की इनकम कैसे चलेगी, क्योंकि जो इनकम हमारे पास है क्या जीवन भर चलेगी? हमें लगता है कि मेरा पैसा है, थोड़ा सा मैं इन्वेस्ट कर लूँ, थोड़ा ट्राई कर लूँ। अभी MONEY IQ CLASS में एक सज्जन 45 वर्ष के मिले, बोलते हैं मैं एसआईपी शुरू करना चाहता हूँ, एनपीएस शुरू करना चाहता हूँ। मेरे आई वाज शॉक्ड। जीवन में अब समय कितना बचा? 15 साल। इन 15 सालों में होगा क्या? अल्टीमेटली पावर ऑफ कंपाउंडिंग का जो फायदा ले सकते थे वो तो गया। Point is financial education should be mandatory in India. लेकिन financial education अगर नहीं भी मिली, आज मिल रही है तो उसको तो लेने की जरूरत है। पॉइंट इज आपके पास जो भी लाइफ में इवेंट्स हैं उन सबके लिए पैसे चाहिए। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है, आप अगर नोटिस करें कि यहाँ पे जो आपका करियर है, इस करियर से ही आपको आगे की लाइफ के सारे पैसे बनाने हैं, सारे पैसे। सो आप अभी के जो खर्चे हैं वो भी चलाएंगे और भविष्य के जो खर्चे हैं उसके पैसे भी इसी दौरान बचाने। क्या कोई दूसरी स्ट्रैटेजी है आपके पास? आपसे अगर मैं बोलूं how many crore will make you wealthy, जवाब है आपके पास। आप कितने रुपए होंगे आपके पास कि आप करोड़पति फील करें, आप वेल्दी फील करें? आपके जीवन में जितने गोल्स हैं पहले उसकी बात कर लें, क्योंकि अगर वाकई में हमें सिर्फ कैजुअली सोचना हो कि हम कितना रुपए बना सकते हैं या फिर एक्चुअली हम क्या कर सकते हैं उस पे चले। सो, इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है? आपका करियर। फ्रेंड्स, आपका करियर है, आप जानते हैं बेहतर तरीके से करियर कितना सेफ है। एक सवाल अपने आप से पूछ लीजिए कि for next how many years your job is safe. So अगर आपको लगे कि आपकी जॉब 5 साल, 10 साल, 15 साल के लिए सेफ है, सो आपको सोचने की ज़रूरत है। अगर आप 60 पर रिटायर होने वाले हैं, 10 साल बचे तो 10 ही साल की सेफ्टी है, तो आप गवर्नमेंट में हैं। If you are in private और आपको लगे कि 5 साल के बाद का नहीं दिख रहा है, then how are you going to pay for your kids? बच्चों के लिए पैसे कैसे देने वाले हैं हम लोग? रिटायरमेंट के पैसे कैसे आने वाले हैं? सबसे ज़्यादा पैसा आपको जो देगा वो आपका करियर है। So if you are in mid level career crisis, पहले उसको सही करने की ज़रूरत है। ज़रूर से इस पर ध्यान दीजिए। आपका करियर अच्छा होना चाहिए, एटलीस्ट 60 तक चलना चाहिए। पैसे कम है तो 65 के बाद के लिए भी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्टार्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। Then what is the next step?
नेक्स्ट स्टेप इज, याद रखिए जब हम करियर स्टार्ट करते हैं तो कैजुअल इन्वेस्टिंग के साथ, बट रूल क्या है? Rule is very simple, invest to increase purchasing power. मैं पैसे को पैसे के साथ कंपेयर नहीं करूंगा। कैन यू डिफ्रेंशिएट कि ये सौ रुपए आज का और ये सौ रुपए सन अठहत्तर पे जब मैं पैदा हुआ, सौ रुपए सौ रुपए, हंड्रेड माइनस हंड्रेड जीरो। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं इसकी खरीदने की क्षमता, इस पैसे की हैसियत, तो आपके मन में आएगा हाँ बात तो सही है एकदम। सो पैसे से क्यों कंपेयर करें? We should compare it with purchasing power only. Why do you invest? आप इन्वेस्ट क्यों करते हो अल्टीमेटली? सो पहला पॉइंट क्या आता है, मान लीजिए आपको पांच लाख रुपए लगाने हैं और पांच लाख में तीन सेब आते हैं, तो आपका मन में क्या आएगा कि चलो मैं इन्वेस्टमेंट कर देता हूं, बहुत अच्छा फायदा होगा। यहां पे एक बात ध्यान रखिएगा, जिसका रीजन ये है इस बात का कि इस एक बात को हटाने से पूरी जिंदगी हमारे पिताजी लोग और हम लोग लुटते रहे हैं। बहुत बड़ी भारत की सरकारी कंपनी है जिसके कारण पूरी जिंदगी पैसा हमने सेव किया लेकिन लुटते रहे। कैसे, देख लीजिए। हम ज्यादा सेब बनाना चाहते हैं, भाई तीन सेब के पैसे डालूंगा, ज्यादा सेब चाहिए। सो हमको बोला गया अरे भाई साहब जिंदगी बदल जाएगी, पूरी तरह से लाइफ बदल जाएगी आपकी। सो इतने सेब मुझे चाहिए लाइफ में, मुझे इतने सेब चाहिए, मैं तीन सेब डाल रहा हूं। अरे नहीं मिलते कोई बात नहीं, चलो इतने तो मिलेंगे, बढ़ के मिलेंगे। भाई साहब पूरा जीवन पैसा डाल दिया, पूरा जीवन खानदान भर के पैसे डाल दो, जमीनें बेच के पैसे डाल दो, lastly you make peanuts, lastly you lose. तीस तीस साल तक पैसा डालने के बाद आपको क्या मिलता है? मुफलिसी। क्या मिलता है? बच्चों के साथ कॉम्प्रोमाइज। क्या मिलता है? बच्चों से नजरें नहीं मिला सकते कि बेटा स्कूल ढूंढ ले, अच्छा बेटा जरा ढंग से पढ़ाई कर ले, क्योंकि मैं उतने पैसे नहीं दूंगा, पेड सीट तो बिल्कुल नहीं दूंगा, क्योंकि होंगे तो अब तो दूंगा। आपकी गलती नहीं है, गलती कहाँ पे, हमें पता ही नहीं था कि हमें करना क्या है, तमीज ही नहीं थी मैक्सिमम लोगों को। पिताजी बोलते हैं मेरे कि जब उन्होंने पॉलिसी ली थी एक लाख रुपए की तो लगता था एक लाख रुपए की, जब पैसे मिले तो लगा अरे इससे क्या होगा। This is the harsh reality. क्या लूज करते हो आप? आइए अगले एग्जाम्पल से देखिए। So this is the second rule. आपको यहां पे पांच लाख रुपए मिले, तीन सेब के पैसे थे, कमिटमेंट क्या हुआ, बारह लाख रुपए मिलेंगे पंद्रह साल में। Do we have any parameter to check कि हर महीने जो मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं वो इन्वेस्टमेंट सही है या गलत? किसके कहने पे इन्वेस्ट किया? एक डायलॉग के खातिर। डायलॉग ये था बारह लाख मिलेगा जिंदगी बदल जाएगी। कैसे?
पंद्रह साल के इन्वेस्टमेंट के बाद तीन सेब के ढाई सेब बनाते हैं, जबकि अब आप यहाँ पे सोचो, पीएफ में आपने इन्वेस्ट किया, क्यों इन्वेस्ट किया? पैसे बढ़ के मिलेंगे। कितने बढ़ते हैं? पूरा जिंदगी तीस साल तक इन्वेस्ट करिए, उनतीस परसेंट पैसा बढ़ता है रियल सेंस में, परचेजिंग पावर में। पीपीएफ में सिर्फ तीन परसेंट पैसा बढ़ता है। आप क्यों इन्वेस्ट करते हो? आपने इसमें, आपके पास स्ट्रेटेजी क्या थी? मैं तीस साल करियर के हैं, इन तीस सालों में इन्वेस्टमेंट करूंगा, दबा के इन्वेस्टमेंट करूंगा, ये ये नतीजा। फ्रेंड्स याद रखना है, do not compromise purchasing power. खरीदने से पहले पूछो, और अगर उसका जवाब यह हो कि सात परसेंट से नीचे आएगा, भगा दो। सिंपल, बैंकर हो, एडवाइजर हो, एजेंट हो, भगा दो घर से। आपका पैसा है, आपका हक है, बच्चों का हक है। सिंपल सा पॉइंट, जिस दिन आपने पूछ लिया कि real rate of return post tax मुझे सात परसेंट से ऊपर मिलेगा, क्योंकि सेफ्टी नाम की चिड़िया सिर्फ मन में बैठा दी गई है। क्यों? बैंकों के पास दूसरा कोई प्रोडक्ट नहीं है। सो ये प्रोडक्ट आपको ही सोचना पड़ेगा आपके लिए कौन सा। बहुत सारी स्कीम्स हैं जिससे पैसा बन सकता है, लेकिन क्या हमें पता था, क्या हमने पूछा? As per financial planning there are two things you need to decide. One, क्या आप वाकई में ट्रांसफॉर्मेशन चाहते हैं या आप भी कैजुअली चलना चाहते हैं? तीस साल की स्ट्रेटेजी थी जब से जॉब लगी। अभी हमारे कैमरामैन साहब हैं, एक रुपए की भी एसआईपी नहीं करते होंगे, तो वो भी, वो भी मुस्कुरा रहे हैं। अब पॉइंट ये है कि तीन साल से वो भी जॉब कर रहे हैं, तो सत्ताईस साल ही बचे ना। तो तीस साल अगर आपके जीवन में हैं तो तीस साल में से पंद्रह साल का नुकसान हो गया। ये आदमी कहां से वेल्दी होगा? बहुत जिम्मेदारी से अपने हर एक इन्वेस्टमेंट को चेक करिए, is it really valuable? Then अगला पॉइंट, जब हमको ये रूल पता चल गया, अब हमें क्या करना है? जीवन में हम जहां पे भी हैं, आपको जरूरत होती है एक इमरजेंसी किटी की। क्यों जरूरत होती है? बहुत सारे लोग बोलते हैं मैंने म्यूचुअल फंड में पैसा डाला, गिर गया, नुकसान में निकालना पड़ा। किसने कहा था? किसने, किसी ने हाथ पकड़ के इन्वेस्टमेंट कराया था क्या? आपका इमरजेंसी का पैसा म्यूचुअल फंड में था क्यों? कल को अगर आपका बॉस से आपकी रिलेशनशिप खराब हो जाए, आपको सेल्फ रेस्पेक्ट बचाना है या कॉम्प्रोमाइज करना है? क्या छह महीने का पैसा घर में नहीं होना चाहिए? क्या छह महीने का पैसा सेवन परसेंट के रेट पे इन्वेस्टेड नहीं होना चाहिए?
होना चाहिए ना। So what is your expense? आपका एक्सपेंडिचर एक्चुअली है कितना? 99.99% फैमिलीज डोंट नो दिस. आपको नहीं आता यकीन, आप अभी कर लीजिए इस एक्सरसाइज को। एक मिनट की एक्सरसाइज है, छोटी सी एकदम। कर लीजिए पेन और पेपर पे, कितने का आपका इनकम है आज की डेट में महीने की, लिख लीजिए। देन आपके महीने के एक्सपेंडिचर कितने हैं, लिख लीजिए, उसको माइनस कर दीजिए इनकम में से एक्सपेंडिचर। अब आपके पास ना एक महीने की सेविंग आ गई, इसको हम लोग सेविंग बोलते हैं। क्या इतने अकाउंट में आपके बचते हैं हर महीने? क्या इतने रुपए के इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं? रिकरिंग इन्वेस्टमेंट करेंगे? नहीं बचते ना। आप वेल्थ बनाने के लिए कहाँ तैयार हैं? आपको तो वेल्थ बनानी है, आपको अगर ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए, कौन सा अमीर आदमी है जिसको अपना बैंक बैलेंस, अपनी सेविंग का अंदाजा नहीं होता? एक दिखाइएगा। ये पहला स्टेप है towards transformation. This is the first step to move from middle class to upper class. जब तक सेविंग नहीं पता हम इन्वेस्ट कैसे करेंगे? आपको अपनी सेविंग जाननी पड़ेगी, याद रखिए। सो सेविंग जाननी है, खर्चे जानने हैं एक्चुअल, और उसके अकॉर्डिंग इमरजेंसी फंड रखना है। This can not be invested at all times. आपकी एज कोई भी हो, यहाँ पे हम लोग जनरल बात कर रहे हैं क्योंकि जब financial planning की बात करते हैं इट इज़ वेरी स्पेसिफिक. अगर मैं 45 साल का हूँ, मेरे परिवार में जो स्थितियाँ हैं हम उसके हिसाब से प्लान करते हैं, तो इसके लिए काफ़ी पढ़ना पड़ता है। और ये काम भी आपके अलावा कोई और कर नहीं सकता। इतनी इतनी फीस कौन देगा? एक एक लाख, दो दो लाख रुपए साल की फीस देनी है। अभी तो आप हिडन में दे रहे हो ना कमीशन, सो पढ़ सकते हो उसको हालांकि। देन इंश्योरेंस, इंश्योरेंस की अगर मैं बात करूं तो इंश्योरेंस में आपकी फैमिली में कंप्लीट प्रोटेक्शन चाहिए। आप इंश्योरेंस क्यों लेते हो? पहला क्वेश्चन आपके मन में आना चाहिए। एक क्वेश्चन मेरी तरफ से, इंश्योरेंस आप खरीदते हो किसके लिए? भाई मैंने इंश्योरेंस लिया, मैं कल को नहीं रहूंगा, मेरे घर वाले इस्तेमाल करेंगे। कागज कहां है? कागज कहां रखा है? आपकी वाइफ के लॉकर में है, आपके लॉकर में, उनकी अलमारी में, आपकी अलमारी में, कहां पे? ऑफिस में रखा है। Paper should be with them. कितने का कवर होना चाहिए चेक करो, प्रॉपर कवर चाहिए अपने। क्यों? प्रॉपर कवरेज के बिना नहीं चलेगा। हम लोग भी चीख चीख के बोलते हैं कि insurance is not an investment product, but कोई भी इंश्योरेंस हटाना हो पहले प्रॉपर इंश्योरेंस ले लीजिए। प्रॉपर इंश्योरेंस का क्या मतलब है? प्रॉपर इंश्योरेंस इज मैम की आज से 90 इयर्स तक के खर्चे जो भी हैं, बच्चों के सेटलमेंट के खर्चे जो भी उनके खर्चे होंगे। सो कैलकुलेशन कैसे होता है, मेरे पास लोन आउटस्टैंडिंग कितना, आज अगर मुझे कुछ हो जाए मैं कितना पैसा बैंक में रख दूं कि ये सारे खर्चे पूरे हो जाएं।
इतना पैसा। So it is known as NPV. आप बहुत सारे कैलकुलेटर्स आते हैं, सो आप उनको यूज कर सकते हैं कि किस तरह से आपकी ह्यूमन लाइफ वैल्यू निकले। Minimum, so human life value एक अलग तरीका है कैलकुलेट करने का, और ये तरीके में आप एक्सपेंसेस के हिसाब से चलते हैं, बट आपके परिवार के पास पूरा इंश्योरेंस होना चाहिए, क्योंकि ये आपकी जिम्मेदारी है। देखिए, बहुत सारे लोग मुझसे क्या कहते हैं, विप्लव इंश्योरेंस का क्या करना, मैं जब तक हूं तब तक हूं, उसके बाद तो दूसरे लोग होंगे। अरे आप अपने परिवार के सुरक्षा के लिए चिंतित नहीं हैं तो एसआईपी क्यों कर रहे हैं, एफडी क्यों रखी है? फिर तो छोड़ देते हैं, सारे लोग हिप्पी कल्चर में चले जाएं, पॉसिबल नहीं है ना। सो हम होंगे तो सब कुछ कर लेंगे, हम नहीं होंगे तो क्या होने वाला है। उसके लिए इंश्योरेंस, प्रॉपर इंश्योरेंस चाहिए, जितने साल का जरूरत है उतने साल का हो, और up to the age of 60 हो, क्योंकि 60 के बाद वैसे भी आप जॉब नहीं करने वाले हो, वेल्थ नहीं बनाने वाले हो। सो इनकम ईयर्स में अगर हमें कुछ हो जाए तो उतनी इनकम का हमको इंश्योरेंस मिले। अगर कोई फॉर्मूला नहीं समझ में आता है तो इनकम का 20 गुना ले लीजिए, but it is not customized, this is standard approach, लेकिन इससे सॉल्यूशन नहीं निकलता। आपको प्रॉपरली इसको कैलकुलेट करना चाहिए। So it is time taking आपको, बट होना चाहिए। देन लोन्स के ऊपर हमारा एक पॉइंट बहुत सिंपल आता है, home loan is an asset. अगर आपके पास होम लोन है तो इट्स एन एसेट, आप इसको जल्दी खत्म करने के मूड में बिल्कुल ना रहें। आपको सिर्फ इतना करना चाहिए, एक तो इसका इंश्योरेंस अलग से ले लें, कंपनी से बिल्कुल भी ना लें, जो बैंक है बैंक से बिल्कुल भी ना लें, आपके साथ हो जाएगी चीटिंग। वो इसके प्रीमियम को भी लोन पे डाल देंगे और उसके बाद उस पर भी आप ईएमआई भरोगे। सो आप इसको बाहर से इंश्योरेंस करा लें और इसके इंटरेस्ट रेट को लगातार काबू में रखें, भले पाँच पाँच हजार रुपए, सात सात हजार रुपए प्रोसेसिंग के देने पड़े, every quarter you need to check this. So ये आपको जरूर चेक करते रहना चाहिए। होम लोन अगर आपने प्रीपेमेंट जल्दी किया, होम लोन प्रीपेमेंट जल्दी करने से 20 साल का रिटायरमेंट आगे चला जाएगा। डिसीजन आपका है कि आपको क्या करना चाहिए। Now next point is goal based investment. अब जीवन में मुझको चीजें करनी है तो मेरे को गोल बेस्ड इन्वेस्टमेंट करना है। मेरा मंत्रा क्या था? मेरा मंत्रा बहुत सिंपल था, 30 साल तक मैं जीवन में इन्वेस्टमेंट्स करता रहूंगा, उसी दौरान मेरे खर्चे निकलते रहेंगे। सो जो जो गोल आपके जीवन में, आप 30 साल, 40 साल, 50 साल, जिस भी एज ग्रुप के हैं, आपके पास अलग-अलग गोल्स हैं, अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उनको आपने लिखा, आपका इन्फ्लेशन कितना होगा, आज की वैल्यू कितनी होगी, कितना वैल्यू रिक्वायर्ड होगा भविष्य में, इसके अकॉर्डिंग आपको जो भी इन्वेस्टमेंट करना पड़े।
This should be your ideal way of investment. इसके जरिए जब आप करते हो तो आपको पता होता है कि मेरा पैसा पोर्टफोलियो का नहीं है। भाई पांच साल बाद बड़े बेटे की पढ़ाई है, उसका पैसा मुझे पांच साल में विड्रॉ करना है। रूल्स आर वेरी सिंपल. अगर मुझे म्यूचुअल फंड इक्विटी लेनी है, पांच साल से नीचे के लिए लेनी ही नहीं है। अगर तीसरे साल मुझे गोल पूरा हो गया, पैसे पूरे हो गए, मैं विड्रॉ करने वाला हूं। सो यहां पे कहां ये बात आती है कि which is the amount that should be invested. आपके केस में बहुत सिंपल सा पॉइंट आता है, गोल बेस्ड चलते रहिए। अगर आपके पास पांच साल मिनिमम है लार्ज कैप के लिए, अगर आपके पास सात साल है मिड कैप के लिए तो उनमें जाइए, अगर दस साल प्लस है तो ही आप स्मॉल कैप इन्वेस्टमेंट्स में जाएं। और S I P is the safest route to enter. इसके ऊपर मेरी वीडियो बनी हुई है, आप चाहें तो उसको देख लें। याद रखें, जैसे जैसे गोल के पास जाते हैं आपको पैसा विड्रॉ भी करना है। How many adviser have you seen जो कहते हैं कि पैसा निकालना है साहब? कोई नहीं बोलेगा। और म्यूचुअल फंड कंपनी तो जीवन में नहीं बोलेगी कि पैसा निकालो। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पैसा निकालना है समय से। Don't be greedy at that time. साथ में याद रखिए, retirement is one of the biggest areas of financial planning, जहां पे 95% people from middle class can not retire with sufficient income. अब आप कहोगे सफिशिएंट इनकम क्या बवाल है? भाई सफिशिएंट इनकम का मतलब क्या है? मैं 60 पे रिटायर हुआ। जब आप किसी से पूछो कि रिटायरमेंट का क्या तैयारी, कहता पेंशन प्लान ले लिया। अरे भैया पेंशन प्लान का क्या मतलब है? ये मतलब तो है नहीं कि वो पेंशन प्लान मैंने ले लिया 60 की उम्र के बाद वो पूरी जिंदगी मेरा ध्यान रखेगा। वो तो एक प्लान है ना, वो प्लान मेरे लिए नहीं बना है, वो उन लोगों के लिए बना है जो अपना पैसा नहीं संभाल सकते, जो सोचते हैं कि पैसा संभालना दूसरे का काम है और ये पता ही नहीं उनको कि दूसरे पैसा संभालेंगे नहीं, सिर्फ लेके जाएंगे। सो कैसे चलता है आप देखिए, 60 के बाद क्या खर्चा कम हो जाएगा? कोई खर्चा कम नहीं होगा। आपकी एक तारीख को तनख्वाह नहीं आएगी, घर के खर्चे सेम रहने वाले। होगा क्या, आपके खर्चे लगातार बढ़ेंगे। सो पचास हजार अगर खर्च है तो हर दस साल में खर्चा आपका डबल होगा। We need to run our monthly expenditure. आपको प्लान में इंटरेस्ट था या आपको ये चाहिए था? अगर ये चाहिए तो फिर आप ध्यान रखिए, जो खर्चा आपका 45 पे ये है, ये खर्चा बढ़ के हो गया ऐसे। पेंशन प्लान क्या करते हैं? पेंशन प्लान जीवन भर की गारंटी देते हैं कि आपका घर ना चल पाए। गारंटी इस बात की होती है पेंशन प्लान के अंदर। गारंटी इस बात की होती है कि आप अगर आज घर में एक लीटर दूध लाते हैं तो अगले 20 साल में आप उसको 100 एम एल पे ले आए, इस बात की गारंटी देता है पेंशन प्लान। पेंशन प्लान गलत नहीं है, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। आपने क्यों चुना? अगर आपने ये चुना है कि भाभी जी को आप इतने ही पैसे देने वाले हो कि भाई ठीक है मेरे पास तो इतने ही, अब तुम जी लो जैसे जीना है, सो, अगर ये अप्रोच नहीं करनी है तो इससे बेटर है कि पेंशन को खुद प्लान करिए। आपके पास कोई ऑप्शन नहीं, India में एक भी प्रोडक्ट नहीं है जिससे आप अपनी सफिशिएंट पेंशन को प्लान कर पाएं, क्योंकि आपको अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट से इनकम प्लान करनी पड़ेगी। सो अलग-अलग अगर प्लान करना है तो ये जिम्मेदारी बहुत बड़ी है आपके लिए। आपको ध्यान रखनी है एक बात, रिटायरमेंट को प्लान करने का सही समय कौन सा है। सो इसको जान लेते हैं क्या होता है। This is known as power of compounding. आइए देखते हैं। किसी ने दस हजार रुपए महीना इन्वेस्ट किया तीस साल के लिए, पंद्रह परसेंट का रिटर्न होगा, कितना रुपए बन जाएगा आपके सामने है। बारह एक लाख बीस हजार रुपए साल का जमा किया, तीस साल के लिए किया, पंद्रह परसेंट पे छत्तीस लाख जमा किया, फाइव पॉइंट सिक्स करोड़ मिलते हैं, राइट। अब मन में क्या आया, रिटायरमेंट देखा जाएगा। जब आप सत्ताईस साल के थे, तीस साल के थे, क्या उस वक्त मन में था कि retirement planning कर लें? अब देखिए फर्क क्या पड़ता है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। अब मन में आया बहुत समय है, रिटायरमेंट कौन सोचता है, चलो देखते हैं बीस साल बाद करेंगे, पैसा तीन गुना कर लेंगे। भाई सीधा सा हिसाब है, पैसा तीन गुना कर लिया जाए। सो तीन गुना पैसा इन्वेस्ट कर दिया, सो तीस हजार रुपए महीना दस साल के लिए, बात बराबर छत्तीस लाख। अब गेस करिए कितना रुपया बनेगा कॉर्पस में। अब जब कॉर्पस पे आए तो छत्तीस लाख देने के बाद अठहत्तर लाख बना, कुछ धोखा सा हो गया है ना। दोनों तरह के लोग सोसाइटी में हैं, किसका कैसा कॉन्फिडेंस होगा आप खुद सोचो। ये वो अमाउंट है जो अकाउंट में जाने वाला है और ये वो इंसान है दोनों तरह के। अब अगर इसी आदमी का कमिटमेंट है कि नहीं दस साल में हमें करना ही करना है, कर लेते हैं, दो लाख दस हजार रुपए महीना इन्वेस्ट करना पड़ेगा, जॉब रहे ना रहे। फ्रेंड्स, रिटायरमेंट जिस दिन आपके दिमाग में ये बात आ जाए उस दिन से retirement planning स्टार्ट करिए। और एक और बात, यहाँ पे कॉर्पस बना, जिनकी भी एज पैंतालीस से ऊपर है, कॉर्पस बनाने के बजाय ऑल्टरनेट इनकम बनाइए, वरना रिटायरमेंट इज नियरली इम्पॉसिबल। आप खुद समझ सकते हैं जितनी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस की हैं ये अपने आप में एक एक सेशन के बराबर हैं और एक एक टॉपिक पे हम लोग दो दो तीन तीन घंटे का डिस्कशन करते हैं वर्कशॉप्स में। कारण क्या है, ये सब भारी चीज़ें हैं आपको वेल्थ क्रिएट कराने के लिए। और अभी तक जो भी आप जानते हैं इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड नाइन्टी परसेंट चीज़ें गलत हैं। वो सिर्फ बैंकर्स ने, एडवाइजर्स ने, म्यूचुअल फंड वालों ने, इंश्योरेंस वालों ने बनाई है ताकि आपका पैसा जिंदगी भर इनके पास रहे।
पैसा जाएगा। जैसे हमसे कई बार लोग कहते हैं कि भाई फर्क क्या पड़ता है, केमिस्ट भी दवाई देता है, डॉक्टर भी दवाई देता है, सो डॉक्टर से पूछ के दवाई ली, लेकिन बिना बीमारी के इलाज। सो केमिस्ट से अगर बोलेंगे उसको तो महंगी से महंगी दवाई देनी है। सिमिलरली जब इनकी बात करते हैं, इनका एक ही एजेंडा है कि भाई साहब सारा पैसा हमारे पास रहे ज़्यादा से ज़्यादा। और आपका एजेंडा क्या है? आपका एजेंडा है आपके जीवन के जितनी भी जिम्मेदारियां वो पूरी हो समय से, ठीक पैसे से। देखिए बेटी है घर में, हम लोगों की क्या कहावत है, बेटी है शादी हो जाएगी। अरे एक कपड़े में भी होगी और पिताजी जैसे चाहते हैं वैसे हो। सो जो पैसा आप बनाना चाहते हैं जीवन में, जैसे आप चाहते हैं वैसे चीजें करनी है, तो financial planning आपको ही करनी पड़ेगी। किसी को फर्क नहीं पड़ता कि जब सत्तर की उम्र में हम हाथ पांव हमारे हिल रहे हैं, उस वक्त पैसे आ रहे हैं कि नहीं। सिर्फ एक इंसान को दुनिया में फर्क पड़ता है और वो है आप। आपके मोबाइल पे can there be any advisor who is interested in your life? आप उतना डेटा देने में क्या कंफर्टेबल हैं, डेटा शेयरिंग करने में? सोचिएगा इस बात को, अगर नहीं है तो आपको ही पढ़ना पड़ेगा। financial planning में वेल्थ क्रिएट करना आपके लिए बहुत आसान काम है अगर आप financial planning से इसको करते हैं। क्यों? बॉडी बिल्डिंग करनी है तो बॉडी बिल्डिंग में मुझे एक दिन सुन लिया क्या उससे होगा, या मुझे उसको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। सो प्रैक्टिस करनी है तो it has to be a part of association and you can do it with money IQ class. Money IQ class में हम लोग इंश्योर करते हैं कि आपकी दुनिया में जितने भी लोग हैं, देखिए आप चेक कर लीजिए, आप हो, यहाँ Planyourworld है, आपके पास नॉलेज नहीं है, बाकी सारी चीजें हैं, सारी इंफॉर्मेशन आपके पास है, सारा इंटरेस्ट आपका है। नॉलेज का पार्ट आपको Planyourworld से मिल जाए। अदरवाइज इंश्योरेंस एजेंट इंश्योरेंस बेचेंगे, म्यूचुअल फंड वाले म्यूचुअल फंड, बैंकिंग वाले अपना प्रोडक्ट, CFPs की फीस हम शायद पे ना कर पाए उतना, जो कायदे के CFPs है, नया CFP है तो एक अलग बात है। सो यूट्यूब चैनल से आपको सिंपली सिर्फ एक लाइब्रेरी है, अच्छी चीज़ आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। अगर अच्छी चीज़ यूट्यूब पे होती, सो अगर यूट्यूब पे इतनी अच्छी चीज़ें हैं तो आपके बच्चों को कॉलेज छुड़वा करके, अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट छुड़वा करके यूट्यूब से पढ़ाया जा सकता था, लेकिन नहीं पॉसिबल है। फ्रेंड्स, wealth creation या financial freedom, it's a very very professional topic, serious topic है, इट्स नॉट अ जोक। आपको अपनी चीज़ें करनी है तो आपको ही पढ़ना पड़ेगा। There is no one on this earth who is interested in your family's betterment. सीधी सी बात है, आपको ही पढ़नी पड़ेंगी हर एक चीज़।
एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे क्या आता है, एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये आता है यहाँ पे कि financial planning प्रोसेस आपको कंप्लीटली सीखने की ज़रूरत है। आप इसकी स्टार्टिंग कर सकते हैं MONEY IQ CLASS के साथ में। मैं ट्यूसडे से लेकर थर्सडे तक MONEY IQ CLASS करता हूँ, जहाँ पे हमने इसको डेवलप किया एज अ कोर्स आपके लिए, ताकि आप अगर सीरियस हैं अपनी लाइफ को लेके तो आप वहाँ पे मेरे साथ में जितने कन्फ्यूजन हैं उसको दूर कर सकें, आप डूज एंड डोंट्स सीख सकें। यहाँ पे हमने कुछ डिस्कशंस किए, इसके डिटेल में डिस्कशन करेंगे और इनसे बहुत ज़्यादा ऑल्टरनेट इनकम के ऑप्शंस क्या हैं india के अंदर, किस किस तरीके के ऑप्शंस को लेकर के अमीर लोग अपनी बिल्स पे करते हैं, बिना काम के किस तरीके से पाइप मॉडल क्या है, ये सब हम लोग डिस्कस करते हैं इस सेशन में। और सिर्फ और सिर्फ आप पे करते हैं 299 rupees with just and just 6 hours of investment. आप 6 घंटे के इन्वेस्टमेंट के साथ दो सौ निन्यानवे रुपए पे करते हैं। आपने जितने लॉसेज आज तक किए हैं उतने लॉसेस से ये इन्वेस्टमेंट ज़्यादा अच्छा है। और एक बात ध्यान रखिएगा, लोग मुझसे कहते हैं कि विप्लव तुम भी तो पढ़ाते हो और पैसे लेते हो। फ्रेंड्स, दो सौ निन्यानवे रुपये लेना, आपको पता है कि आप जब किसी दूसरे से एडवाइस लेते हो उसकी कॉस्ट क्या है, 50% ऑफ योर वेल्थ। आपको यकीन नहीं आता, आप कैलकुलेट करके देखिएगा, you reduce your capital by 50%। मतलब अगर 60 की उम्र में 50 लाख है तो 25 लाख दे चुके हैं, 50 लाख है तो 50 लाख आप दे चुके हैं। अगर आपके पास 1 करोड़ है तो 1 करोड़ आप दे चुके हैं। सो याद रखिएगा, जो कॉस्ट है ना पढ़ने की वो बहुत ज़्यादा है। So you should join my MONEY IQ CLASS, क्योंकि हमने इसको बनाया ही मिडिल क्लास फैमिलीज के लिए है जो फॉर्मूले के बिना पढ़ना चाहते हैं। अगर आपके पास समय कम हो, you can take my recorded session with my e book, वो मिलेगा आपको 499 में। लिंक्स डिस्क्रिप्शन में भी हैं और आप हमारी वेबसाइट Planyourworld.com से भी पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं। कुछ भी सिचुएशन हो, अपने हर महीने की जो भी इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं उनको रोक करके पहले चेक करिए कि वो सही है या नहीं। अगर 15 साल बीत चुके हैं तो ऑलरेडी बहुत नुकसान हो चुका है। अगर 15 साल का लॉस ऑलरेडी हो चुका है तो it's the high time, start creating your wealth, start learning now.